कि जए शितरां कि साब्ताहिक राशीफल विकली राशीफल के बारे में आज हम बात कर रहे हैं और ग्यार है अप्रिल से लेकर के 17 अप्रिल 2022 यह जो सब्ता है यह जो यह जो वक्त है यह आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है इस बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों हमेशा की तरह मेश्व राशी से लेकर के मीर राशी तक विस्तार से आपको मैं यहां पर समझाऊंगा बताऊंगा लेकिन हमेशा की तरह मैं आपको जो बाते ध्यान रखनी है वह बता देता हूं बार-बार हर राशी फन के वीडियो में क्यों रिपीट करता हूं कई सारे दर्शक मुझे कहते सर हम आपके रेगुलर वीवर्स हैं में पता है लेकिन आप बार-बार रिपीट क्यों करते हैं बहुत सारे नय वीवर्स भी आते हैं, उनकी भी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, वो भी मैं रिस्पेक्ट करते हैं, वो भी मुझसे प्रेम रखते हैं, मैं भी उनसे और आप सभी से प्रेम रखता हूँ, तो इस वज़े से ये बात क्या है देता हूँ, ताकि कोई भी अंदव लेकिन यहां पर जब राशी फल की बात कर रहे हैं तो यहां पर ग्रहों के गोचरों का अध्यान किया रहा है और वो आपके चंद्र कुंडली के आधार पर चंद्र राशी के आधार पर चंद्र राशी चंद्र कुंडली के आधार पर क्यों कि शाष्ट्रों के अनुसार सारमजनिक तोर पर ग्रहों के गोचरों की गणनाई की जाए तो वो चंद्र कुंडली से की जाए ऐसे ऐसा आदेश है इस वज़े से चंद्र राशी के आधार तो इस बात को आप समझे है आप आगे बढ़ते हैं और मेश से लेकर मीन तक जो भी आपकी राशी है उस राशी के आधार पर आप समझेए आप जानिए आपकी आपका राशी फल आपका सापता ही भविश्य फल तो सबसे पहले नंबर पर मेश राशी के बात करें मैश राशी के लिए कम हूं तो यह वक्त जो है आपको धार्मिक कारियों के परती और ज्यादा रूची कर बनाएगा निए आपका जो आपका जो एट्रेक्शन है वो धार्मिक कारियों या जियोतिश या अध्यात्म के प्रती ज्यादा बढ़े ऐसे वीडियोज आप आप देखें या ऐसे किताबे ग्रंथ आप पढ़ें या ऐसे जगहों पर आप जाए गुमने फिरने या ऐसी कुछ इस्तियार मुझे आपके लिए बंती भी नजर आती है बाद अची बाते क्योंकि धर्म जो है जिसंदे हमारा सनातन धर्म के दिवाद करें तो यह परफेक्ट विज्ञान है आज के वैज्ञानिक जो मौडर्न वैज्ञानिक है वो भी उस तह तक नहीं जा पा और सच्चे धर्म में मन लगाना हां सच्चा धर्म मतलब की वसुधेव कुटूंबकम तो परहित सरीस धर्म नहीं भाई दूस्कों का भला करने सके समान कोई धर्म नहीं अहिंसा पर्मो धर्म धर्म हिंसा तथेवचा अहिंसा परम धर्म है लेकिन धर्म के लिए की गई ध भी ज़रूरी है यह हमारा धर्म है प्राक्टिकल तो धार्मिक कालियों में रूची बढ़ेगी सही धर्म के प्रती रूची बढ़ेगी और मुझे लगता है कि इसकी वज़े से आपको कोई खुशी शांती और कुछ नया सीखने को मिले ऐसा भी होगा इसी के साथ साथ खर्चों के आपको जो है वो ज्यादा यूग बनते हुए मुझे नजर आ रहे हैं आपके लिए खर्च ज्यादा हो सकता है अपने खर्चों पर संयम बढ़ते हैं अपने खर्चों पर काबू बढ होता है कि ऑब हम खर्च कर जाते हैं यह वस्तु नहीं झा लेनी थी पैस तो इस बात यह दूसरी एक बात यह मुझे दिखती है कि कहीं रिसकी इंवेस्मेंट हो जाए शेर मर्केट में भूमी में फ्लेट में किसी को उधार देने की बाद हो तो वहाँ पर कहीं रिस्की इंवेस्टमेंट हो और रिस्की इंवेस्टमेंट की वज़ह से पैसा फस जाए ऐसा भी हो सकता है तो इस बात का ज़र आपको ध्यान रखना है कि कहीं भी बीना जाच पर्ताल के पैसा नहीं लगाने और जाच पर्ताल करने के बाद भी यदि आप इस सब्ताह रूख सकते हैं तो आने वाले अच्छे वक्त की प्रतिक्षा करनी है रहे हृ अभी जानकार भी है हमाताऊ भी किसमत जहें पलृटि का जातीये और कई यहां पर आपको चाहिए कि फिजूल का खर्चों से बचे और रिस्की इंवेस्टमेंट से बचे आप उन्नतिक अच्छे योग है मेश राशी के लिए आर्थिक दृष्टिकों से मानसिक दृष्टिकों से मानसिक कुछ सीखने को मिलेगा तो सिर्फ धर्म की बात मैं नहीं कर रहा हूं यदि आप प्रो दूपकत है जो सब्ता यह अच्छा जाएगा मेश राशी के बाद यदि शर्चागा ने व्रिश्व राशी कि तो इन के लिए कहना चाहूंगा कि भया आपकी तो प्रतिष्छा में व्रद्धी होगी भयान जो भी है आप व्रषभ राशी माता है आप काका है आप जो भी ह आपकी प्रतिष्ठा में व्रद्धी मुझे होती हुई नजर आती है और प्रतिष्ठा में व्रद्धी कब होती है तो मैं यह बात बार-बार कहते रहता हूं बताते रहता हूं कि प्रतिष्ठा में व्रद्धी तब होती है जब आप सफल होते हैं भाई कोई भी कारे हो चाहे हो आपका regular कारे हो हमेशा करने वाला कारे हो या फिर कभी कभी करने वाला कारे हो तो वो कारे जो भी आपने किया उसमें आपको success मिल गए नौकरी, website, profession, पढ़ाई, घर भार सम्भालना, स्वास्थ की बात करें दोस में या कोई अचाना की कोई किस अचाना की आपके प्रतिष्टा में व्रद्धी होगी, तो ऐसा कुछ मुझे बनता हो नजर आता है, मतलब और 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 आपको सफलता मिले, और और आप success हो, यह इस्तिति मुझे आपके लिए व्रशवराशी के लिए बनती भी नजर आती है, और पदोन्नती के योग भ होगी, खास दोर पर मैं नौकरी जो करते हूं, उनकी बात करता हूँ, एक जगह से दूसरी जगह दी switch करना चाहते हैं, वो भी हो सकता है, खुद transfer चाहते हैं, वो भी हो सकता है, नई नौकरी लगना चाहते हैं, वो भी हो सकता है, या already नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, और प्रमोशन इंक्रिमेंट चाहते हैं वो भी हो सकता है तो ऐसे योग मुझे बिल्कुल निसंदे हैं बनते हुए आपके लिए नजर आ रहे हैं प्रशवराशी के लिए और प्रतिष्टार व्रत्धी होगी इसके वज़े से लेकिन आये में इंकम में धन में भी व्रत्धी होगा ऐसा भी मुझे दिखता है अब यह तो नौकरी की बात कि थी लेकिन हम विजनस की बात करें या पैत्रक संपत्ति के कोई हगदार ने उसकी बात करें लंबे वक्ते से चल रहा था या केस इस समय कुछ आप नया करना चाहते हैं अपनी संपत्ति को लेकर कि उस आद्र इस थिति की हम बात करते हैं तो यह समय आपके भाग्य से आपको साथ जरूर दिलवाएगा तो इस समय आप प्रयास कर सकते हैं इसी को हम दुसरे शब्तों में कहें तो यदि आप बिजनस में रिस्की इंवेस्मेंट करना चाहते हैं कुछ नया सूचना चाहते हैं वो भी क अच्छी बात है कि व्रशाव राशी के बाद मित्वन राशी के बात करेंगे मित्वन राशी के लिए कहूंगा कि कहीं घर या परिवार में घर या परिवार में शुब कारियों मांगलिक कारियों मांगलिक प्रसंग शुब प्रसंग उत्सा की कोई बेला हर्ष की कोई बे तो वो बनती ही मुझे नजर आती है तो गैट टूगेधर हो अब इसको इस वह में भी ले सकते हैं कि विवा तय हो जाए तो किसी प्रकार से कुछ नो कुछ अच्छा हो कुछ नो कुछ अच्छा हो जो कि शुभ हो शुभ कारे की बात हो जो मांगली कारे की बात है ऐसा मुझें यहил Convention के लिए यहां आपके लिए भी एक बाद यही करूंगा कि यश व्रद्धी और प्रतिष्ठा व्रद्धी आपको यहाँ पर मिलने वाली है मैं जैसे पहले ही समझा है प्रशिप राशी के लिए कि यश और प्रतिष्ठा में व्रद्धी कब मिलती है तभी मिलती है जब आप सफल होते हैं आ लेकिन आपके धन की बात करें आर्थिक स्थिति की बात करें तो आर्थिक दृष्टिकॉन से भी ये वक्त जो है मुझे अच्छा दिखता है मजबूत दिखता है यदि कहीं रिस्की इंवेस्ट्मेंट आप करना चाहते है शेयर मार्केट में भूमी में बिजनस में को रिस्की इंवेस्ट्मेंट करना चाह रहे हैं तो निसंदे हैं ये समय आपको यश्ट या प्रतिष्ठा दिलवाएगा लेकिन आपके धन में आयमें इंकम में भी ब्रत्धि करेग जिम्मेदारियां बढ़ती हुए मुझे नजर आती है प्रेशर भी बनता हुआ बढ़ता हुआ नजर आता है मानसिक जो दबाव है है mental pressure तो बैसे बढ़ रही है या जिम्मेदारी जब बढ़ती है तो अच्छी बात है ना और जब जिम्मेदारी बढ़ती है तो प्रेशर तो आता हुलथ यह मानसी दबाओं तो आता ही है pourquoi कोई को अभी किसी की शादी वही और वने बच्चा हो गए तो जिम्मेदारी बढ़ गें मामाप बन गए लेकिन प्रेशर विद्षा नओ-कर्णी में बढ़ने के योग है और इती ऐसा है तो मैं तो इसे पॉजिटिव समझता हूं कोई नेगेटिव बात नहीं मितुन राशी के लिए और और आर्थिक पारिवारिक मानसिक शालिरिक सारे दृष्टि पढ़ा ही लिखाई के दृष्टि कौन से यह समय अच्छा है आपको सफलत है डिलवाइन कि मतलना स्ब्राश्य के बात करक करते हैं करक कर राशxic की यह कहोंगा कि ह cambiar Milwaukee दो था रहा हूं पूराने जुवी कारे रुखे हुए थे लंबे समय से कोई कार्य अटके हुए थे कोई कार्य रुके हुए थे काम नहीं बन पा रहे थे काम नहीं हो पा रहा था तो वो सारे रुके हुए कार्य यहाँ पर आपके पूरे हो ऐसा मुझे आपके लिए बनता हुआ नज़र आता है अब इसे हर विशे में लिया जा सकते हैं इसे आप ले सकते हैं संतान प्राप्ति के विशे में इसे आप ले सकते हैं पड़ाई लिखाई के एक्जाम के विशे में इसे आप नौकरी के विशे में ले सकते हैं और सवास्थ के विशेह सतीग नहीं और अलंबे वक्ति अप्रेास लगते इस वो यह विशेंट करें करकर आशी की तो बी और नम्की कारें रुके हुए थे हो सारे कारें है पर अपके मौद अपके पूर हो ना हों स्वास्थ के दृष्टि कौन से परेशान है तो मुझे यहां पर स्वास्थ का हैल्थ का आपका लाभ आपको मिलता हुआ नजर आता है तो यह भी एक बड़ी अच्छी बात है और इसे के साथ साथ एक और बात मुझे दिखती है कि आपके जो पारिवारिक जो माहौल है पारिवारिक जो एक्मोस्फेर है वो तो अच्छा होगा लेकिन पारिवारिक आपकी संपत्ति है दी आप परिवरिक संपत्ति के हगदार हैं, जैदात के हगदार हैं, तो वो भी आपको मिले, ऐसा भी मुझे, ऐसे भी मुझे योग आपके लिए बनते हुए नजर आते हैं तो आर्थिक द्रश्टी कोण से और पारिवरिक द्रश्टी कोण से भी ये समय अच्छा दिखता है, स्वास्त के द्रश्टी कोण से भी समय अच्छा दिखता है, इस्पेशली करकराशी के लिए मैं बात कर रहा हूँ, पढ़ाई लिखाई, पढ़ाई लिखाई के में बढ़ा मिलें आप स्टुडेंट हैं तो भी मुझे आपके लिए वक्त अच्छा दिखता है मजबूत दिखता है ठीक है करकर राशी की बात करते हैं और सीह राशी के लिए कहूंगा कि यश, सम्मान, मान में व्रद्धी भाई मैं वरिश्यव राशी के लिए बात कहा मिथुन राशी के लिए बात कहा अब सीह राशी के लिए यही बात मैं दोहरा रहा हूँ यश में व्रद्धी, सम्मान में व्रद्धी, प्रतिष्ठा में व्रद्धी जब positive कहता हूँ तो पड़ा अच्छ लगता है देखो मैं हमेशा यह बात कहता हूँ I am not a motivational speaker जब मैं astrologer हूँ तो मैं consultant हूँ है ना तो consultant negative भी बताएगा positive भी बताएगा तो मुझे तो negative भी बोलना पड़ता है लेकिन सही कहूँ तो मैं एक इंसान भी हूँ तो negative भी बोलना अच्छा नहीं लगता है बोलना परता है बोलता हूँ बोलता रहूंगा लेकिन अच्छा नहीं लगता है और positive भी बोलना बहुत अच्छा लगता है समां में व्रजिप प्रतिष्टा में व्रद्धी, इमान में व्रद्धी, और यदि कहीं ऐसा है तो नी-संदेह, सफलता है, भै यश्ट, सम्मान, प्रतिष्टा कब बढ़ेगी आपकी, जब आपको सफलता मिलेगी, आप नौकरी करते हैं, वैबसाइल करते हैं, आपको उसमें, उन्नती मिले, मिले को सफलता मिले एक मिले मैंक प्रमोशन मिलेगा तो यश्वरत्द्य होगी ना आच्छे न्हें तो ओर आल आपके शेत्र में आपकी सफलता हो मांगलिक क्यार मांगलिक प्रसंगों की योग भी मुझे आपके लिए बनते और यह बढ़ी अच्छी बात है कि घर परिवार के स्तिती इस वजे से बहुत अच्छी रही गेट टूगेदर होगा मिलना जुनना होगा प्रेम बढ़ेगा हाँ खर्च भी बढ़ सकता है मांगलिक प्रसंग मांगलिक कार्य जहां पर होता है वहां पर खर्चें भी जो है बढ़ जाते हैं लेकिन एक होता है खर्च एक होता है इंवेस्मेंट पैसा दो तरह से जाता है आपके पास से एक तो खर्च में एक इंवेस्मेंट में अब मैं नहीं इंवस्मेंट है आप तक ही वीडियो पहुच रहें तो जो है बहुत सरी चीजें इंवस्मेंट होती है यह आपका इंवस्मेंट चाहेगा बहुत हैसा कोई फिजूल खर्च मुझे होता हो नज़र नहीं आता बस एक बात का ध्यान रखीएगा कि रिस्की इन डाप ना करें शेयर मार्केट से फोड़ासा बचके रहएगा या को फड़ेट बगेरें तो सबाचके रहे हैं या सबहुत रहिएगा या या जाटेंटपरताल कीजिएगा उदहार किसी को नहीं देना है यह बात को समझ लेज़ेगा, बागी कोई चिंथा की बात ने हो, सीख राषी के बाद, करनीय राषी की बात करेंगी, तो One, एक अच्छी चीज मुझे यह नजर आती है, धार्मिक कार, धार्मिक गरांथों में, धार्मिक फुस्तकों में, धार्मिक प्रसंगों में आपकी रूची जो है वो ज्यादा बढ़े ऐसा मुझे दिखता है और यदि रूची आपकी ज्यादा बढ़े तो निसंदे फ्रिशांती मिले नया को सीखने को मिले भई हमारा धर्म मैं अब थोड़ देर पहले भी बात कही थी कि हमारा धर्म जो है वो एक परफेक्ट विज्यान है मॉडरन साइंस आज तो कम से कम हमारे धर्म की बराबरी नहीं कर सकता देखिए बहुत सारी चीजें हमारे धर्म में दकिया नूसीता है लेकिन आपको पता है वो क्या चीज है वो जोड़ दी गई है आपको क्या लगता इतने वर्ष मुग प्यास नहीं क्या होगा और इतने प्रयास करने के बाद भी आज भी वह धर्म हमारे जिंदा है इस कदर जिंदा है कि आज भी आज यह सूर्य ह Já aob यह पर बढ़ना यह हमारी मानसिक शांति भी हमारी आध्यात्मिक उन्नति भी हमारी भौतिक उन्नति इन सब का कारण होता है तो बिल्कुल रखिए और बिल्कुल आप आगे बढ़िए संपत्ति आर्थिक स्तिति धन आए इनके दृष्टी कोन से बात करेंगे तो भी मुझे वक्त बहुत अच्छा बहुत शांदार बहुत खुश्णुमा बनता हो नजर आता है इस दृष्टी कोन से भी अच्छी बात है यदि कहीं लंबे वक्त से आपकी संपत्ति या पैसा फसा हुआ था रुका हुआ था किसी ने उधार लेकर करके रखा था तो वो यहां पर छुट जाए आपको मिल जाए ऐसा मुझे दिखता है ध्यान से ये आपके माता पिता सकमें भाई बहन आपके पती-पत्णि या बच्चे सचमेश आपके अपने हैं आपके इक-दो दोस्त होँगोगे बहुत उटुम्हें बंदी नजर नहीं आते हैं और उल्टोनि से मुझे आपका प्रेम आपका संबंध और ज्यादा मजबूत बनता हो नोज सिसको करें गए चुल्य की तुलाजी की चलिए करेंयों कि अपने शारिक स्वास का ध्यान दिजिए शारेडिक स्वास का ध्यान देने की आपको बहुत जादे जरूरत है यदि कहीं लंबी आपको बीमारी है जैसे डाइबिटेस थारेड, हाइपर टेंशन, ब्लड प्रेशर, इत्यादी या फिर छोटी-मोटी बीमारियां भी जो है वो हो सकती है तो अपने शारेडिक स्वास के ध्यान तो आपको देना चाहिए सणक पर चलते हैं वक्त याता याउत नियमों का पालन करें या फिर दुरगटना के योग भी मुझे दिखते हैं थोड़ा सा संभल कर और भीड़भार वाले अरिया में जाते हैं जापर ज्यादा ट्राइफिक है तो थोड़ा ध्यान र एदः यह समज में आता है है कि यात्राओं के योग है और आपको चाहिए कि आप टाल नहीं सकते हैं याथ्राओं को तस आसाधनी बरत करके यात्राह करें है थिके यात्याक नियमों का बालन कोई है तो उस विशय में कहें नख सुनने को जानने को देखने को मिल जाए ऐसा मुझे आपके लिए तुलाराश्य के लिए बनता हूँ हुआ नज़र आता है ये बहुत अची बात है पारिवारी के स्तिति तो बौब बननगे परिवार का साथ भरपूर बनता हो नजर आथा और परिवार के साथ साथ मुझे आप की आरथी किस्तिती बी बहुत अच्छिंद आरथी इस्ती बिबहुत खुश्ञमार देखती हैं तो और ऑल तुला राशी में यह इस समय को मैं आप थोड़ा शारीडिक स्वास और मैंने जो कहा ना दुर्गटना इससे बच कर रही है इसके अलावा अच्छा है चिंता की बाद तुर्णा राशी के बाद व्रश्षिक राशी की बात करेंगे और व्रश्षिक राशी के लिए कहना चाहूंगा कि कहीं न कहीं से आपको शुप समाचार मिले आपको आपको खुश खबर मिले ऐसा मुझे दिखता है अब आप सूचिए कि आपको कहां से मिल सकती है किस लायक तो संतान प्रापति की कि कोई खुश कबर या शुब समाचार मिल सकता है कोוכई नौकरी के चूख हो उस विशे में रिजल्ट आनेवाला है उस विशे में स्वास्त कोई रिपोर्ट दी थी प्लट की रिपोर।्ट दीती या किसी प्रकार कि स्वास्त कोई रिपोर्ट पॉजिटीव आ जाय altri है तो अफिर रसी राशी के लिए शुन संकेत अम और आपके लिए मुझे यह यहां पर मिलता होगा नज़र आता है बड़ी अच्छी बात है और लाब के योग है मैं तो कहीं दिया लाब के योग है शुप समाचार मिलेगा मतलब लाब ही होगा ना कुछ तो लाब होगा लाब के योग बंते नजर आते हैं और सिधे तोर पर आर्थिक इस्तिती भी व्रश्शिक राशी के लिए इस समय परिवार का साथ बरपूर मिलने वाला है इस समय परिवारी किस्तिती आप बहुत अच्छी रहने वाली है आपके लिए अपनी महेंगी चीजों का ध्यान रखें आचा एक बात में कहूंगा किसी पर भी किसी तिसरे पर तिसरे इंसान पर विश्वास ना करें ये वक्त ये आती विश्वास तो बिल्कुल नहीं करना और अंद विश्वास तो किसी पी इंसान पर नहीं करना चाहिए अंद विश्वास तो कभी नहीं करना चाहिए ठीक है मेरी इस बात का बस ध्यान रखें अन्य था तो अच्छा समय वर्शिक राशी के बाद धनुल राशी के बात और धनुराशी के लिए बात कहा रहा हूं धार्मिक कारियों में धार्मी प्रसंगों में धार्मी पुस्तकों में आपकी रूची जो है वो ज्यादा बढ़े और रूची ज्यादा बढ़े तो इसका मतलब यह कि आपको कुछ सीखने को मिले आपको कुछ जानने को मिले भई मैं बार-बार यह बात दोरा का नौँए पिछली दो राशियों के लिए आपके यह जो है कि जो आज इत्वा ग्रहन लगने वाला है कौन से ज़रां चल रहा है कौन सी राशी में किस आधार पर जो है कब कहां से कहां गुजड़ेंगे कहां पर भी सारी घड़नाय जो है यह कोई देख देखकर करते नहीं टेलिसकोप से तो कैसे पता चल जाती है जोतिश नहीं गड़ित है तो जो इतने नष्ट्रब्रश्ट करने के बाद भी इतना परिपक्व है वो जम नष्ट्रब्रश्ट्र नहीं था तब क्या रहा था तो वही हमारा धर्म है और धर्म के प्रतिजी रूची बढ़ रही है तो कुछ ने कुछ सीखने को आपको मिलेगा खर्च आपकर ओ सकता है खर्चव पर ज़र आपको काबवो रखने की खोशिश करनी चाहिए शारी षालिकर िकम पैसे की बात करें जो आने की बात है उसमें कोई दिकत नहीं के द्रश्टिकॉन से समय है चाह भी पगई धनुर आशी के बाद मगर राशी के बात करें तो यदि आप कुछ नया सोच रहे हैं अइसंदिः आप अ आगे बढ़ सकते हैं पद उनती के योग हैं, आपकी नौकरी करते हैं, आपकी धन में, आपकी पद में, आपकी प्रतिष्ठा में उनती हो, ऐसा भी मुझे आपके लिए दिखता है, का मतलब ही कि निसन ने महारसिक दिखती और वही समय अच्छा हैं, क्योंकि नए योजनाय सही से आप बना पाएंगे डिसिजन मेकिंग पार अच्छा होगा तभी तो नाया विचार अच्छा होगा उस दृष्टी कोंट से भी समय अच्छा है और और मेकर राशी के लिए यह समय आगे बढ़ाने वाला है मजबूत आपको और ज्यादा करने व पाइसा लक्ष्टा कर लिया गया यदि नहीं प्राप्त किया उसकी दिशामें लग जाए और यदि प्राप्त करी लिया तो को इसा बोली ने सकता है कि हमारे कुछ लक्ष्य नहीं है तो को अच्छा है कुम्वराशी के लिए जो है वाफिए चौन होगहार तो और निसंदे उसमें आपकी उन्नती आपकी सफलता भी बंती वी और बढ़ती हुई आपके लिए नज़र आती है लिए पहुत अच्छी बात है पारिवारिक द्रश्टी कोम्भ राशी के लिए समय अच्छा रहेगा पारिवारिक इस्तिती मजबूत रहेगी यादि संतान प्राप्ति के आप इच्छुख हैं या किसी प्रकार से शादी प्याह विभाक इच्छुख हैं तो वैसे भी योग मुझे आपके लिए बत्तेव नजर आते हैं और यदि आप नौकरी कर रहे हैं वहाँ पर इनकिटमेंट प्रोमोशन चाहते तो वैसे भी और और समय बहुत अच्छे और कुंब राशी के बाद कर रहा है तो आपको शुब समाचार शुब संदेश मिले ऐसा मुझे दिखता है मीन राशी तो आप वही बात है कि आप किस लायक है कि सिच्छों है यह देखी संतान प्राप्ति के चुक हैं लायक है तो उस विशय मे विवा के विशे में स्वास्त के विशे में कहीं कुछ ना कुछ शुब समाचार आपको मिले हैं इस समय तो खर्चा हो जाता है और आने वाले वक्त में दिक्कत हो सकती तो खर्चा सोस समझ कर रहेगा और इन्वेस्टमेंट कहां कर रहें कैसे कर यह भी सोच समझ कर करिएगा मैं यह भी देखता हूं कि कहीं न कहीं आप पारिवारिक तोर पर यदि कहीं मदभेद और जाधा मजबूत और जाधा अच्छी और जाधा यह समय बहुत अच्छा है तो यह समय मुझे आपके लिए बहुत अच्छा है तक जो भी की राशी तक वी उठीन ही आपके होने वाल स्य थो जाना किए पसंद आई होगा Str या पसंद आता मिज़ता यह कमेंट करके बता सकते हैं यह पसंद detail फिर मिलते हैं तब लिए जैस विसी तरहाँ